जय श्री महाकाल दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UM Astrology में। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि मालव्य नाम का जो पंच महापुरुष राजयोग बनता है, शुक्र ग्रह इस राजयोग को बनाते हैं, तो ये किस अवस्था में बनता है, कैसे बनता है, किस कुंडली में काम करेगा, किस में नहीं करेगा। बहुत से जातकों की कुंडली में राजयोग बन रहा है लेकिन फिर भी लाभ नहीं मिल पा रहा, तो उसका क्या कारण है और इस राजयोग के बनने पर इंसान को क्या लाभ होता है, वो सारी बातें हम आज करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, वीडियो पे बने रहिएगा, चैनल मेरा सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको रियल ज्योतिष मिलने वाली है। जो लोग ज्योतिष सीखना चाहते हैं, वीडियो मैंने डाल रखी है ऑलरेडी काफ़ी, आप उनको देखो, उनसे सीखो। और किसी भाई का कोई क्वेश्चन हो, कोई कमेंट हो तो वो आप कर दीजिए वहाँ पे। जैसे कि नाम से ही दिख रहा है शुक्र, देखिए शुक्र आज की भौतिक सुख सुविधाएं जितनी भी है, जो भी आज के टाइम में इंसान की इच्छा है, जो इंसान चाहता है, जैसे कि एक लग्जरी लाइफ हो, पास में पैसा हो, एक अच्छा घर हो, एक अच्छा गाड़ी हो, एक अच्छा लाइफ पार्टनर हो, जितनी भी सारी आज की भौतिक आदि जो भी आधुनिक भौतिक चीजें हैं, जो इंसान चाहता है कि ऐसा हो, ऐसा हो, वैसा हो, ये सारी चीजें जो पैसे के द्वारा आती है और जो एक सुकून कहते हैं, जो एक शांति कहते हैं, एक लग्जरी लाइफ कहते हैं, जो जीवन का एक आनंद है, जो एक रस है, वही शुक्र देता है। शुक्र शरीर में हार्मोन्स को एक्टिवेट करता है, खुशी वाला हार्मोन्स देता है और इंसान के जो इंटरनल हार्मोन्स होते हैं, चाहे वो मेल के हो चाहे फीमेल के हो, इंटरनल हार्मोन्स को बहुत अच्छा करता है। इसीलिए इंसान चुस्त फुर्त रहता है। शुक्र जिसका खराब है वहां पे बड़ी समस्या रहती है। तो शुक्र कब लाभ देता है, एक मैरिड लाइफ का एक सुखी जीवन कब देता है, तो आज कंडीशन में बात करने वाले हैं कि शुक्र अगर किसी की कुंडली में राजयोग बना रहा है तो वो किस तरह से बनेगा। अगर शुक्र राजयोग बनाता है तो सबसे पहले मैंने लिखा है कैसे बनता है। तो शुक्र जब अपनी उच्च राशि में बैठा हो, कहां बैठा हो, उच्च राशि का, और उच्च राशि होती है इसकी बारह नंबर की मीन राशि। अगर शुक्र किसी भी कुंडली में बारह नंबर में बैठा है और यहां पे शुक्र लिखा हुआ है तो समझ लीजिए वहां पे पंच महापुरुष राजयोग बन चुका है। अब ये किस लगन में काम करेगा, किस में नहीं करेगा। देखो, एक होती है लगन राशि, एक होती है नाम राशि। तो हम जो यहाँ पे देखेंगे लगन की बात करें, देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा भी है लगन। लगन एक नंबर से लगा के बारह नंबर तक कुछ भी शुरू हो सकता है। तो ये किस लगन में काम करेगा, सभी लगन के लोगों पर काम नहीं करेगा। तो किस लगन के लोगों पे काम करेगा ये बहुत जरूरी है। तो ये मैं आपको क्लियर कर देता हूं। अगर यहां पे आपका लगन बन रहा है दो वृषभ लगन बन रहा है, तीन मिथुन लगन बन रहा है और छह कन्या लगन बन रहा है, और अगर मकर लगन बन रहा है और कुंभ लगन बन रहा है, अगर आपके लगन में ये नंबर लिखे हुए हैं, इनमें से कोई भी एक नंबर लिखा हुआ है और यहाँ से कुंडली की शुरुआत हो रही है, ऐसे घूम के चलती है ये, तो समझ लीजिए कि आपकी कुंडली में ये राजयोग बनेगा। नॉर्मली कहा जाता है कि शुक्र अगर स्वराशि का हो तो भी राजयोग बनता है। देखिए, तो एक बड़ा राजयोग नहीं बनता, वो बड़ा अच्छा शुभ माना जाता है या एक हल्का राजयोग उसे कह सकते हैं। लेकिन जब कोई ग्रह उच्च राशि में होता है तो वो बहुत ज्यादा पावर में आ जाता है, स्व राशि में कम पावर में रहता है। तो जो उच्च राशि होती है उसमें होता है शुक्र। देखिए, अगर यहाँ दो नंबर की कुंडली है तो दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, यहाँ पे बारह नंबर आएगा। अगर किसी की कुंडली दो नंबर से शुरू होती है तो यहाँ पर शुक्र आ जाएगा। ये उच्च राशि में हो गया, यहाँ भी बेनिफिट देगा, यहाँ भी बेनिफिट देगा। लाभ है, ये धन का स्थान है। जो शेयर मार्केट वाले लोग हैं उनके लिए तो बहुत जबरदस्त योग बन जाएगा यहाँ पे ये, क्योंकि यहाँ से पांचवें घर को एक्टिवेट करेगा, प्रेम लव अफेयर को एक्टिवेट करेगा, पैसे को, धन को, मनी को, जीवन पूरा बदल के रख देगा। ठीक है, लेकिन एक कंडीशन हो रही है कि ये कब काम करता है। देखो, इसके पास में अगर पावर की बात करें डिग्री, तो अगर 10 से लगा के 20 डिग्री के बीच में है तो मैं डिग्री के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूं, जीरो से 30 तक डिग्री होती है। जीरो डिग्री पे बचपन अवस्था, अट्ठाईस उनतीस तीस पे बूढ़ा हो जाता है, पंद्रह डिग्री पे फुल पावर में, दस से बीस के बीच में होनी चाहिए। अगर किसी की कुंडली में एक डिग्री दो डिग्री का शुक्र है या अट्ठाईस डिग्री उनतीस डिग्री का शुक्र है तो वहां पे ये राजयोग काम नहीं करेगा, क्योंकि वो ग्रह बड़ा कमजोर हो जाएगा, उसके पास पावर नहीं होगी, फायदा की जगह उल्टा नुकसान हो जाएगा महादशा अंतरदशा में। ठीक है, तो अगर डिग्री अच्छी है, मतलब अगर शुक्र के पास पावर अच्छी है तो ही वो अपना काम करेगा, जब खुद ही उसके पास पावर नहीं है तो वो कैसे काम करेगा। ठीक है, अगर ग्रह अस्त हो जाता है, अगर शुक्र यहाँ पे अस्त हो जाता है, आपने देखा होगा सूर्य के आसपास आने से ग्रह अस्त हो जाता है। अगर अस्त हो जाता है तो अस्त होने पर प्रभाव उसका ना, यानी कि अस्त होने का मतलब होता है कि यहाँ पे ग्रह सिर्फ बैठा है था नाम के लिए, अब उसका रिजल्ट यहाँ पे सिर्फ दो चार पांच परसेंट रह गया और उससे काम नहीं चलता, तो ये राजयोग तब उस कंडीशन में काम नहीं करेगा। ठीक है, अगर तीन नंबर से कुंडली शुरू होती है तो शुक्र यहाँ पे आ जाएगा, बारह नंबर यहाँ बनेगा, दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, तो बारह नंबर में अगर तीन नंबर से शुरू होती है तो शुक्र यहाँ पे आ जाएगा। देखो ये बिल्कुल कैरियर का स्थान है और केंद्र में तो और भी ज्यादा मजबूत हो जाता है राजयोग। अगर छह नंबर से शुरू होती है तो छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह यहाँ पे शुक्र आ जाएगा। ठीक है, तो और अगर दस नंबर से शुरू होती है तो दस ग्यारह बारह यहाँ पे शुक्र आ जाएगा, और अगर ग्यारह नंबर से शुरू होती है तो यहाँ पे शुक्र आ जाएगा। तो इन कंडीशन में जो राजयोग बनेगा वो बड़ा जबरदस्त राजयोग बनेगा। ठीक है, कुछ लोगों का क्वेश्चन था कि सात नंबर जो तुला लगन होता है, क्लाइंट के मेरे पास कुंडली आई थी ठीक है, तो सात नंबर जो तुला लगन होता है उसमें मालव्य राजयोग क्यों नहीं एक्टिवेट होता है? तो देखो सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, यहाँ पे बारह नंबर छठवें भाव में आ गया, और छठवां भाव क्या होता है? छठवां भाव होता है रोग ऋण शत्रु कर्ज का। तो यहाँ पे वैसे ही शुक्र आ जाएगा तो लगन दोष बन जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे ये छह आठ बारह अगर अच्छे नहीं होते हैं तो किस किस लगन में काम करेगा ये? अगर दो नंबर वृषभ लगन है, तीन नंबर मिथुन लगन है, छह नंबर कन्या लगन है, दस नंबर मकर लगन है और ग्यारह नंबर कुंभ लगन है, तो इन लगन के लोगों में शुक्र का राजयोग एक्टिवेट करेगा। उनकी जो जीवन शैली होगी वो बहुत उच्च स्तर की होगी। और अगर महादशा आ जाए, महादशा, शुक्र की महादशा कितने साल की होती है? बीस वर्ष की होती है, तो पूरा जीवन बदल देता है। हर तरह का सुख आपको देगा ये। जो आप चाहते हैं, जो आप सोचते हैं, वो सब कुछ मिलेगा। पैसा चाहिए, धन चाहिए, ठीक है, प्रेम चाहिए, विवाह का सुख चाहिए, गाड़ी चाहिए, भूमि चाहिए, सब तरह का सुख आपको शुक्र देगा। और बात करें अगर छह आठ बारह की, अगर यहाँ पे शुक्र है तो एक विशेष कंडीशन में यहाँ भी बन सकता है, अगर विपरीत राजयोग की कंडीशन बन रही हो तो बन जाता है। तो अपनी अपनी कुंडली उठाइए और चेक कीजिए कहीं आपकी कुंडली में शुक्र का राजयोग तो नहीं है और ये ऐसे ही तो नहीं जा रहा है। कभी आपकी कुंडली में शुक्र राजयोग बना रहा हो और उसकी डिग्री एक दो हो तो समझ लीजिए आप कुछ भी फायदा नहीं उठा रहे हैं, या बूढ़ा हो चुका हो तो भी आप फायदा नहीं उठा रहे हैं। उसका फायदा उठाइए, लाभ उठाइए और अपना जीवन बदल लीजिए, ठीक है। और जो लोग कुंडली एनालिसिस करवाना चाहते हैं वो मेरा नंबर है seven zero double one zero double six three five six. इस नंबर पर व्हाट्सअप करें, कॉल ना करें, वहीं पे आपको प्रोसेस बता दिया जाएगा, ठीक है। थोड़ा एक से दो दिन लग जाता है कभी कभी, कुंडली का ज़्यादा प्रेशर रहता है तो थोड़ा सा वेट कर लिया करें, ठीक है। इस नंबर पे व्हाट्सअप करो, इस नंबर पे व्हाट्सअप करोगे तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much. जय महाकाल।